देवानां च ऋषीणां च गुरुं कांचन सन्निभम बुद्धिभूतम त्रिलोकेशम तम नमामि बृहस्पतिम। सुप्रभात प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं आज आपके पूरे दिन का हाल लेकर, यानी दैनिक राशिफल लेकर। दिन के अधिपति, वार के अधिपति देवगुरु बृहस्पति को नमन कर चलिए राशिफल का यह कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे आज के पंचांग की। अंग्रेजी तारीख 28 फरवरी 2019, आज गुरुवार है। फाल्गुन मास कृष्ण पक्ष की नौमी तिथि, नौमी तिथि सुबह छह बजकर के इकतालीस मिनट तक और इसके पश्चात पूरे दिन आज दसवीं तिथि रहने वाली है। मूल नक्षत्र है और ये पूरे दिन है, वज्र योग है और साथ ही साथ गर करण है। चंद्रमा की आज बात करें तो चंद्रमा वृश्चिक राशि से निकलकर आज पूरे दिन के लिए धनु राशि में आ गए हैं। कल भी धनु राशि में ही ये संचरण करेंगे। बात करते हैं अभिजित मुहूर्त की, तो अभिजित मुहूर्त का वैसे तो समय लगभग एक ही होता है, तो आज अभिजित मुहूर्त का जो समय है ग्यारह बजकर के अड़तालीस मिनट से बारह बजकर के चौंतीस मिनट तक। ये अभिजित मुहूर्त ऐसा होता है जिसमें कोई भी कार्य किया जाए सफलता प्राप्त अवश्य इसमें होती है। राहुकाल का समय जिसमें कोई भी शुभ कार्य नहीं करना चाहिए, दोपहर में एक बजकर के सैंतीस मिनट से तीन बजकर के तीन मिनट तक राहुकाल का समय है। यह राहुकाल का समय काशी के आधार पर है। अब ग्रहों की स्थिति की बात कर लेते हैं तो मंगल मेष राशि में संचरण कर रहे हैं, वहीं पर रुचक राजयोग का निर्माण कर रहे हैं, तो राहु कर्क राशि में संचरण कर रहे हैं, गुरु वृश्चिक राशि में, तो शनि और चंद्रमा की युति धनु राशि में बन रही है। यह विषयोग का यहां पर निर्माण हो रहा है और ग्रहों की इस स्थिति के कारण, शनि और चंद्रमा की युति के कारण प्रत्येक राशि के जातकों के लिए कहीं ना कहीं मानसिक अशांति का यह कारण बनने वाला है। वहीं अगर हम बात कर लेते हैं तो मकर राशि में शुक्र और केतु की युति है, तो सूर्य कुंभ राशि में और बुध नीच राशि मीन राशि में संचरण करेंगे और कर रहे हैं। अब हम बात करेंगे आज के दिव्य महाप्रयोग की। प्रिय दर्शकों, दिव्य महाप्रयोग की मैं अगर बात करूं तो आज का ये जो दिव्य महाप्रयोग है इसे आपको मैं कार्यक्रम के प्रारंभ में ही बता देता हूं कि प्रतिदिन आप इसे कर सकते हैं। वैसे तो इसे करने में एक मिनट का समय लगेगा, लेकिन आप इसे प्रतिदिन कर सकते हैं। पूर्व में मैंने एक दिन आप लोगों को रम इस बीज मंत्र का उच्चारण करते हुए इन तीन उंगलियों से दोनों आंखें और यहां पर जहां त्रिनेत्र है स्पर्श करने के लिए कहा था, उससे मिलता जुलता, देखने में तो मिलता जुलता, लेकिन यह बिल्कुल पृथक महाप्रयोग है।
उस बीज मंत्र से रम, उस बीज मंत्र से चेहरे पर तेज उत्पन्न करने का काम होता है। उससे व्यक्ति के चेहरे पर, आंखों में तेज उत्पन्न होने वाला था। लेकिन आज ये जो प्रयोग मैं आपको बताने जा रहा हूं, आज देवगुरु का वार है और इस प्रयोग को करके आप अपने अंदर सम्मोहन की शक्ति उत्पन्न कर सकते हैं। सम्मोहन यानी कोई भी आपसे मोहित हो जाए, सम्मोहित हो जाए, आकर्षित हो जाए, तो उसमें और इसमें देखने में ज्यादा भेद नहीं, लेकिन अंतर क्या है अब वो समझाता हूं। स्नान इत्यादि करके और पूजन स्थान पर बैठ जाइए, उत्तर दिशा की ओर मुख करके, और इस उंगली से, बीच वाली उंगली से यहां पर जहां पर त्रिनेत्र होता है, इस उंगली से यहां पर स्पर्श कर लीजिए। या तो यह तरीका है या मृगी मुद्रा बनाइए। इन दो उंगलियों का स्पर्श अंगूठे से करिए, मृगी मुद्रा इसको कहते हैं। मृगी मुद्रा से यहां पर स्पर्श कर लीजिए। पुनः समझिए, या तो मध्यमा उंगली या मृगी मुद्रा, यहां जहां त्रिनेत्र है वहीं पर स्पर्श कर लीजिए। और क्लीम, ये काम बीज है, और इस क्लीम काम बीज का अधिकाधिक कम से कम, अब मैंने एक मिनट की बात कही है तो 11 से 21 बार तो आराम से, 21 बार तो आराम से एक मिनट में हो जाएगा, इतना तो करिए, अधिकाधिक जितना हो। और अगर ये नित्य अगर आप करने लगे तो सम्मोहन की एक जबरदस्त क्षमता आपके चेहरे में उत्पन्न हो जाएगी, यानी जो भी आपको देखे वो सम्मोहित हो जाए। चलते हैं राशियों की तरफ। सबसे पहले बात करेंगे मेष राशि की। उत्साह, उम्मीद और आत्मविश्वास के दम पर आज आप हर तरह के जोखिम उठा सकते हैं। गोचर में चंद्रमा आपकी राशि से भाग्य भाव में संचरण कर रहे हैं, फलस्वरूप भाग्य का आज आपको संपूर्ण रूप से साथ मिलने वाला है, सफलता मिलेगी। अपने बारे में कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय आप आज स्वयं करिए। कार्यस्थल पर आज आपको पूरा महत्व मिलेगा, सम्मान मिलेगा। धन लाभ के योग बन रहे हैं, सोचे हुए काम आज ही शुरू कर दीजिए। व्यापार की अगर बात करें, व्यापारी वर्ग की बात करें तो व्यापार में नए प्रस्ताव आज आपको मिलने वाले हैं। बड़ा कोई निवेश करने के लिए आज का दिन बहुत ही श्रेष्ठ है। दूसरों के भरोसे न रहें, यानी कि आज आपको क्या नहीं करना है तो दूसरों के भरोसे नहीं रहना है। दाम्पत्य जीवन में चल रही गलतफहमियां आज दूर हो जाएंगी और जीवन साथी से मिलकर के आप उन सारी गलतफहमियों को सुलझा लेंगे। प्रेम संबंधों की अगर बात करें तो बढ़िया दिन है। प्रेम प्रस्ताव देना है तो आज आप ये काम अवश्य कर सकते हैं, प्रेम प्रस्ताव दे सकते हैं। मेष राशि के विद्यार्थियों की बात करें तो बहुत सफल रहने वाला है आज का दिन। मेहनत के नतीजे आज आपके सामने आने वाले हैं। आज सेहत की बात कर ली जाए तो सेहत भी बहुत अच्छी रहने वाली है। सेहत से संबंधित कोई परेशानी नहीं है, बस भोजन का, आहार का जरा सा आपको ध्यान रखना है, बाहर का भोजन न करें, क्योंकि भोजन अगर बाहर का किया तो कहीं जाकर के स्वास्थ्य से संबंधित, सेहत, सेहत से संबंधित परेशानी आएगी, अन्यथा कोई परेशानी नहीं। क्या करना है तो जैसा कि मैं रोज कहता हूं, आज का दिव्य महाप्रयोग कर लीजिए, क्योंकि उस दिव्य महाप्रयोग से आपके चेहरे में एक सम्मोहन की शक्ति जागृत हो जाएगी। दूसरा एक काम और कर लीजिए, आज किसी गरीब को कुछ पैसे दान दे दीजिएगा, हो सके तो भोजन करा दीजिए या फिर कुछ पैसे दान दे दीजिएगा। आज आपको बाहर खाने की मनाही की है, किसी और को बाहर आप खिला सकते हैं, उससे आपका दिन बहुत श्रेष्ठ होगा। बात करते हैं वृषभ राशि की। पूर्व के अधूरे काम आज आपको पूरा कर लेना चाहिए। मेहनत ज्यादा करनी पड़ेगी पर उसका परिणाम बहुत ही श्रेष्ठ आपको मिलने वाला है। यात्रा के योग बन रहे हैं। आज आप अपनी जिम्मेवारियों को निभाने में पूरी तरह से सफल रहने वाले हैं। कार्यस्थल पर आपके ऊपर उंगली उठाई जा सकती है। क्या नहीं करना है, किसी भी प्रकार के बहस में न फंसिए। आप आज आपको धैर्य से काम लेना है, धैर्य से काम लीजिए। बिजनेस में लाभ मिलने के संपूर्ण योग बन रहे हैं, कामकाज पूरे होने के योग बन रहे हैं। आज आपको थोड़ा सावधान रहना चाहिए, कोई बड़ा फैसला नहीं करना चाहिए। प्रेम संबंधों की बात कर लेते हैं तो प्रेम संबंधों के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया रहने वाला है। पार्ट-, पार्टनर से कोई उपहार आज आपको प्राप्त हो सकता है। विद्यार्थियों की बात कर लेते हैं, विद्यार्थी वर्ग के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया रहने वाला है, बहुत ही श्रेष्ठ है। सेहत की बात कर लेते हैं तो मौसमी बीमारियों का योग बन रहा है, तो जरा सावधान रहिएगा। मौसम परिवर्तन चल रहा है तो सीधी सी बात है कि स्वास्थ्य में कुछ परेशानी हो सकती है, सावधान रहना है। आज का दिव्य महाप्रयोग कर लीजिएगा और साथ ही साथ भगवान सूर्य नारायण को अर्घ्य प्रदान करिएगा और देवगुरु बृहस्पति के मंत्रों का जप कर लीजिएगा। आज गुरुवार है, जहां भी रहें आपका सारा काम बनता रहे, इसलिए कम से कम 21 बार देवगुरु बृहस्पति के मंत्रों का जप और भगवान सूर्य को अर्घ्य प्रदान कर दीजिएगा। इस आज आपका पूरा दिन इसी से श्रेष्ठ हो जाएगा। अब हम बात करते हैं मिथुन राशि के जातकों की। आज आप अपने काम से सबको चकित करने वाले हैं। कार्यक्षेत्र में उन्नति के अवसर आज आपको प्राप्त होंगे। कोई बड़ा काम आपको आज मिलने वाला है जिससे आपको बहुत जबरदस्त फायदा होगा। करियर में कुछ बड़े फैसले आपको आज लेने पड़ेंगे, लेकिन यह आपके हित में होगा। यानी जो बड़ा फैसला आप लेंगे, ऐसा नहीं है कि आप उससे डरिए, वो सारा फैसला आपके हित में होगा। हो सकता है यह फैसला नई नौकरी से संबंधित होगा। आज किसी सामाजिक कार्यक्रम में आपको शामिल होना पड़ेगा, जरूर शामिल होइएगा। बात कर लेते हैं व्यापारी वर्ग की, तो आज व्यापार क्षेत्र में नए कामों की, नए कार्यों की शुरुआत होने जा रही है। पुरानी समस्याएं आज आपकी खत्म हो जाएंगी। आज कोई बड़ी खरीदारी आपको नहीं करनी चाहिए। अगर ये कहें क्या नहीं करना चाहिए, तो आज आपको बड़ी खरीदारी नहीं करनी चाहिए। प्रेम संबंधों की बात करते हैं तो प्रेम संबंधों के लिए आज का दिन बहुत ही श्रेष्ठ रहने वाला है। पार्टनर से प्रेम और सहयोग दोनों प्राप्त होगा।
विद्यार्थी वर्ग की बात कर लेते हैं। आज आपको अधिक मेहनत करने की आवश्यकता है, लेकिन अगर मेहनत किया तो वो व्यर्थ नहीं जाएगा, सफलता प्राप्त होगी। सेहत की बात करते हैं तो आज आपकी सेहत संपूर्ण रूप से अच्छी रहने वाली है, कहीं कोई परेशानी नहीं है। क्या करना चाहिए? आज का दिव्य महाप्रयोग वो जरूर करिए, उससे आपके आपके मुख पर कह सकते हैं आपके चेहरे में सम्मोहन की शक्ति जागृत हो जाएगी। और एक काम और कर लीजिए, आज दुर्गा सप्तशती में सिद्ध कुंजिका जो स्तोत्र है, उस सिद्ध कुंजिका स्तोत्र का एक बार पाठ कर लीजिए, बहुत फायदा आपको मिलेगा। बात करते हैं कर्क राशि की। आपकी एकाग्रता आज आपका सबसे बड़ा हथियार बनने वाला है। आज जो भी बोलें सोच समझ करके बोलें, किसी उलझन में फंसने से बच जाएंगे। भविष्य की योजना की तैयारी के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया है। अगर बात नौकरी पेशा लोगों की करें तो आज हो सकता है अधिकारियों से परेशानी होने वाली है। कार्यस्थल पर ज्यादा से ज्यादा लोगों से मिले जुलें। कई बार क्या होता है कि जब कार्यक्षेत्र में राजनीति होती है, अधिकारी आपको प्रताड़ित करते हैं, तो जो सहयोगी हैं, साथी हैं, वो भी आपसे कटने लगते हैं। तो आप पहले से ही ध्यान रखिए कि अपने जो साथ के लोग हैं उनसे आज आपका संबंध बहुत अच्छा होना चाहिए, क्योंकि ऐसी कोई स्थिति आए तो वो आपको ढाढ़स बंधा सकें। ये जरूर आप कर लीजिएगा, इसका फायदा आपको मिलेगा। बात करते हैं व्यापारी वर्ग की, तो व्यापारी वर्ग को आज थोड़ी परेशानी रहने की उम्मीद है। किसी को आज आप पैसा उधार भूल कर भी मत दीजिएगा। गोचर में चंद्रमा आपकी राशि से षष्ठम भाव में संचरण कर रहे हैं। सीधी सी बात है, व्यय की स्थिति बढ़ेगी, खर्च बढ़ने वाला है। क्या नहीं करना चाहिए आज आपको? तो आज आपको वाहन चलाते समय तनिक भी लापरवाह नहीं होना है, दुर्घटना घट सकती है। प्रेम संबंधों के लिए आज का दिन अच्छा है, कहीं कोई दिक्कत नहीं। जीवन साथी से भी आज आपको सहयोग प्राप्त होता दिख रहा है। कहीं बाहर घूमने की योजना आप बना सकते हैं। विद्यार्थियों की बात कर लेते हैं तो समय बहुत अच्छा रहेगा, थोड़ी मेहनत करनी होगी, मेहनत करिए, लाभ मिलेगा। स्वास्थ्य पर आज आपको पूरा ध्यान देना होगा, कोई पुराना रोग फिर से उभर सकता है तो थोड़ा ध्यान दीजिए, लाभ होगा। क्या करना चाहिए? तो आज का दिव्य महाप्रयोग कर लीजिए, फायदा हो जाएगा इससे। और साथ ही साथ पीला सरसों अपने ऊपर से घुमा करके सात बार और कहीं भी फेंक दीजिए, क्योंकि पुराना रोग आए और आपको परेशान करे, उससे बचने का सबसे सरल तरीका है पीले सरसे सरसों से अपने आप को बांध लीजिए और जो भी हो उसको दूर फेंक दीजिए, दुख दूर हो जाएगा, कष्ट दूर हो जाएगा। बात करते हैं सिंह राशि की। दिन आपके लिए आज का बहुत अच्छा रहने वाला है। किसी की कही सुनी बातों पर बस भरोसा मत करिएगा, जो भी सुन, सोचिए, जो भी करिए, केवल अपने कानों सुनी हो या आंखों देखी हो, इसी पर आज आपको भरोसा करना है। किसी और के कही और किसी और के कही सुनी पर भरोसा करके अपना नुकसान करेंगे आप। जो भी फैसला लीजिए सब सोच समझ करके लीजिए। करियर में बदलाव के योग बन रहे हैं, नौकरी बदल जाए या इसी नौकरी में आपका काम बदल जाए या आपकी शिफ्ट चेंज हो जाए, इसके योग बन रहे हैं, परंतु जो भी होगा वो आपके लिए अच्छा होने वाला है। बिजनेस में नई संभावनाएं तलाशिए, आपको तलाशना चाहिए। समय आज आपके बिल्कुल अनुकूल है। किसी निवेश को लेकर के आज आपको बहुत बड़ी खुशखबरी प्राप्त हो सकती है। अब देखा जाए तो बिजनेस में कोई कंफ्यूजन की स्थिति भी हो तो उसको दूर करने के लिए अपने पार्टनर से बातचीत करिए। ऐसा नहीं कि आप अलग चल रहे हो, आपका पार्टनर अलग चल रहा हो, कोई भी कंफ्यूजन हो बातचीत करिए, समाधान हो जाएगा। क्या नहीं करना है, आज भावनाओं में आकर के किसी से कोई वादा नहीं करना है। प्रेम संबंधों के मामले में आज दिन बहुत अच्छा नहीं कहेंगे, सावधान रहने की सलाह दे देता हूं। दाम्पत्य जीवन सुखद है, दाम्पत्य जीवन में कहीं कोई दिक्कत नहीं, जीवन साथी से उपहार मिलने वाला है। विद्यार्थी वर्ग की बात कर लेते हैं तो पढ़ाई में आज आपका मन लगेगा। आपके मित्र जो सहपाठी हैं आपकी शिक्षा में, आपकी पढ़ाई में मददगार साबित होंगे। सेहत की बात कर लेता हूं तो पेट से संबंधित परेशानी होने के योग बन रहे हैं। क्या करना है, दिव्य महाप्रयोग कर लेना है। दिव्य महाप्रयोग कर लीजिए, लाभ हो जाएगा। स्वास्थ्य को देखते हुए आज एक काम और कर लीजिए, गणेश जी का जो मंत्र है गंगणपतये नमः, ओम गंगणपतये नमः, इस मंत्र का कम से कम एक माला जप कर लीजिए, लाभ होगा। बात करते हैं कन्या राशि की। आज अपने आसपास के लोगों से सहानुभूति रखिए। धन और संपत्ति से जुड़े महत्वपूर्ण मामले आज आपके तय होने वाले हैं। आज आपकी चाहत प्रशंसा और सम्मान प्राप्त करने की होगी, यानी दिन भर ऐसी इच्छा होगी कि कहीं से आपको सम्मान मिले या प्रशंसा मिले। कार्यस्थल पर कुछ मामलों में आपको आपका धैर्य रखना बेहद जरूरी है। किसी उलझे हुए काम के कारण नौकरी में आज आपको दिक्कत आ सकती है, परंतु घबराए नहीं, अधिकारियों का सहयोग मिलेगा सो कोई दिक्कत नहीं होगी। व्यापारी वर्ग की बात कर लेते हैं तो बिजनेस में आज अचानक आपको लाभ होने वाला है। कोई बड़ा फैसला न लें और नया काम भी आज आप शुरू न करें, यानी कि आप इस बात का ध्यान रखिए कि आज ये काम नहीं करना है, कोई भी बड़ा फैसला नहीं लेना, लेना और साथ ही साथ कोई भी नए काम की शुरुआत आज आपको नहीं करनी है। पारिवारिक संबंध अच्छे रहने वाले हैं, प्रेम संबंध और भी मधुर बनाने की कोशिश करें, सफलता आज आपको मिल जाएगी। विद्यार्थी वर्ग की बात कर लेते हैं तो स्टूडेंट्स को आज कड़ी मेहनत के बाद ही सफलता मिलेगी। आज आप अपनी सेहत को लेकर के सावधान रहिए, सीने में दर्द की शिकायत हो सकती है। क्या करें, आज का दिव्य महाप्रयोग कर लीजिए। इस दिव्य महाप्रयोग से आपको सबसे पहले तो लाभ मिलेगा। कन्या राशि के जातकों के चेहरे पर तो वैसे ही सम्मोहन शक्ति बहुत ज्यादा होती है, इस दिव्य महाप्रयोग से सम्मोहन और बढ़ जाएगा। और साथ ही साथ एक काम और करिए, कि आज थोड़ा सा हरा चारा गाय को खिलाइए, आपको उससे ज्यादा फायदा मिलेगा। बात करते हैं तुला राशि की। आज आपके फैसले सही रहेंगे। पुरानी परेशानियां आज आपकी खत्म होने वाली हैं। किसी नए काम की शुरुआत आज आप करने वाले हैं। दोस्तों और भाइयों का आज पूरे दिन संपूर्ण सहयोग मिलेगा। कार्यस्थल पर दिन भर काम आज थोड़ा ज्यादा रहने वाला है। आपके काम की सबके सामने तारीफ होगी। मेहनत का पूरा फल मिलने का योग बन रहा है और धन लाभ भी होने वाला है। व्यापारी वर्ग के लिए अगर बात करें तो आज दिन सामान्य रहेगा। मेहनत भाग दौड़ थोड़ी ज्यादा रहने वाली है, परंतु धन लाभ भी आज आपको होगा। पार्टनरशिप से लाभ होने वाला है। क्या नहीं करना है आज आपको? पैसा भुगतान कहीं भी कर रहे हो तो इस मामले में जरा सावधान रहिएगा। लापरवाह रहे तो नुकसान आपका होने वाला है। जीवन साथी का ख्याल रखें, वह नाराज हो तो मनाएं, उनकी जरूरतों को समझें और उनके कार्यों में पूरा सहयोग दीजिए, यह बहुत जरूरी है। विद्यार्थी वर्ग की बात कर लेते हैं तो दोस्तों के साथ आज घूमने में हो सकता है आपका समय खराब होने वाला है। पढ़ाई पर ध्यान दीजिए। बात करते हैं सेहत की, तो सेहत को लेकर के आज आपको थोड़ा सावधान रहना है। आज आपके घुटनों में, जोड़ों में दर्द की शिकायत रह सकती है। क्या करना है? आज का दिव्य महाप्रयोग करना है। इस दिव्य महाप्रयोग से आपके चेहरे की कांति, क्योंकि तुला राशि के जो जातक होते हैं वो वैसे ही सम्मोहन शक्ति लेकर के जन्मे होते हैं, क्योंकि एक ऐसा, ऐसी एक राशि है जिस राशि के जातकों के अंदर सम्मोहन शक्ति सबसे ज्यादा, लेकिन अगर ये कर लेते हैं तो सम्मोहन शक्ति और जागृत हो जाएगी। दुर्गा सप्तशती के चौथे अध्याय का पाठ करिएगा, लाभ मिलेगा। वृश्चिक राशि, कैसा रहने वाला है आज आपका दिन? जीवन में कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण बदलाव होने जा रहे हैं। आज कोई महंगी चीज खरीदने का आप मन बनाएंगे। कहीं की यात्रा हो सकती है। ऑफिस में आज सब कुछ अच्छा रहने वाला है। कोई अच्छी खबर भी आज आपको मिलेगी। आज आप अपनी वाणी से लोगों को मोहित कर लेंगे और उससे अपना काम बनवा लेंगे। व्यापारी वर्ग की बात करें तो दिन सामान्य है। व्यापारिक प्रतिद्वंदियों से आज खुद को थोड़ा आप कमजोर पाएंगे। हो सकता है उनके विशेष चल रहे व्यापार को देख करके मन में हीनता सी महसूस आपको होगी। आज क्या नहीं करना है? आज झूठ बोलने से बचिए, झूठ नहीं बोलना है। प्रेम संबंधों की बात कर लेते हैं तो प्रेमी से मन की बात कहने के लिए आज का समय बहुत अच्छा है। पार्टनर आपकी पहल का इंतजार कर रहा है तो कर दीजिए पहल। जो मेहनत की थी, विद्यार्थी वर्ग की बात करें तो जो मेहनत की थी आज उसका नतीजा देखने को मिलेगा। शिक्षक आज आपसे खुश रहने वाले हैं। स्वास्थ्य को लेकर के क्या सावधानी रखनी है तो वाहन चलाते समय आज सावधान रहना है, चोट चपेट की घटना हो सकती है। आज का दिव्य महाप्रयोग करिएगा, क्योंकि वैसे ही आज आप आकर्षण का केंद्र बने रहने वाले हैं, तो ये कर लीजिए, आकर्षण और बढ़ जाएगा आपका। और साथ ही साथ कुछ पूजा पाठ भी करिए, उससे और लाभ मिलेगा। तो पूजा पाठ आपको क्या करना है, तो आज विष्णु सहस्त्र नाम पूरा नहीं कर सकते हैं, उसकी चार लाइनों का भी अगर आप कर ले, वैसे तो मैं कहूंगा कि कम से कम पूरा कर लीजिए या श्रवण ही कर लीजिए, तो विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ कर लीजिए, श्रवण कर लीजिए, लाभ होगा। धनु राशि की बात करते हैं तो आज आपके दिमाग में कोई ना कोई प्लानिंग पूरे दिन चलती रहेगी। जो भी फैसला लेंगे वो आपके लिए संपूर्ण रूप से फायदेमंद होने वाली है। दिन पैसों के मामले में आपका आज बहुत बढ़िया रहने वाला है। यात्रा होने की संभावना है। कार्यक्षेत्र में उच्चाधिकारियों से आज आपको सहयोग प्राप्त होने जा रहा है। शेयर मार्केट से फायदा होगा। अगर आप शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं, इन्वेस्ट करते हैं, फायदा मिलने वाला है। हड़बड़ी में कोई भी फैसला मत लीजिए, नुकसान होगा। व्यापार में कुछ नया करने का विचार बनेगा। क्या नहीं करना है आज आपको, आज बहस में नहीं फंसना है। और जहां भी कुछ बोले, क्योंकि आज आपकी वाणी का प्रभुत्व बहुत ज्यादा रहेगा, सोच समझ करके बोलिए। प्रेम संबंधों की बात कर लेते हैं तो प्रेम, प्रेम संबंध की बात करें तो आज आपको पार्टनर की, पार्टनर आपकी भावनाओं की अनदेखी कर सकता है। आपको इस बात को लेकर के सावधान रहना है। जरूरत पड़े तो खुद ही सामंजस्य करिए। जीवन साथी से सामंजस्य बना रहेगा, यानी दाम्पत्य जीवन में कहीं कोई समस्या नहीं। विद्यार्थियों की बात कर लेते हैं तो विद्यार्थी वर्ग के लिए आज थोड़ी मेहनत ज्यादा रहने वाली है, एक्स्ट्रा मेहनत करनी पड़ेगी। पढ़ाई के लिए दिन बहुत अच्छा है। स्वास्थ्य की बात कर लेते हैं, सेहत की बात कर लेते हैं तो अपनी सेहत को लेकर के आज आप सावधान रहिए। दांत से संबंधित परेशानी होने वाली है। क्या करना है, आज का दिव्य महाप्रयोग करना है। आज का दिव्य महाप्रयोग कोई सामान्य नहीं है, प्रतिदिन कर सकते हैं, इसे जरूर करिए, क्योंकि हर कोई कार्यक्षेत्र में चाहता है कि सम्मोहन शक्ति उसके अंदर जबरदस्त हो जाए। तो आज का जो दिव्य प्रयोग है सम्मोहन शक्ति को जबरदस्त ऊंचाई देने वाला है। और साथ ही साथ एक काम करिएगा, समय निकाल करके और एक माला, एक माला हनुमान जी का मंत्र, हम हनुमतय नमः, हम हनुमतय नमः, इस मंत्र का जप करिएगा, इससे आपको बहुत फायदा मिलेगा। चलते हैं, बात करेंगे अगली राशि मकर राशि की। आज मानसिक ऊर्जा से आप भरे रहने वाले हैं। महत्वपूर्ण कार्य जो पूर्व के अधूरे हैं उन्हें आज पूरा करने का प्रयास करिए, पूरा हो जाएगा। आज परिवार के साथ खरीदारी भी करेंगे, हो सकता है मार्केट इत्यादि जाएं और आज खरीदारी करने का दिन बन रहा है। परिवार में माहौल बहुत अच्छा रहने वाला है। कार्यस्थल पर दिन थोड़ा बोझिल सा रहेगा, लेकिन एक बात का ध्यान रखिएगा, उच्चाधिकारियों से आज किसी भी प्रकार का की बहस न करिए, यह ठीक नहीं होगा आपके लिए। कहीं की यात्रा करनी पड़ सकती है, परंतु यात्रा लाभदायक सिद्ध होगी। व्यापारी वर्ग की बात कर लेते हैं तो बिजनेस में जोखिम भरे निर्णय न लें, सावधान रहें। और इसलिए भी सावधान रहें क्योंकि खर्च आज थोड़ी अधिक होने वाली है।
क्या नहीं करना चाहिए आज आपको? तो आज किसी से भी जबरदस्ती करने से बचिए। कोई भी अपनी बात किसी को जबरदस्ती न थोपिए, न जबरदस्ती उसे मजबूर करिए। तो कोई भी जबरदस्ती न करिए, चाहे वो आपका कितना करीबी मित्र भी हो, जबरदस्ती किसी बात के लिए न करिए। प्रेम संबंधों की बात करें तो नए प्रेम संबंधों की शुरुआत होने का योग बन रहा है। साथ ही विवाह प्रस्ताव जो अविवाहित लोग हैं उनको मिल जाएगा। और साथ ही साथ अगर बात विद्यार्थी वर्ग की करें तो स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन अच्छा रहने वाला है। कम मेहनत में भी अच्छे परिणाम आपको प्राप्त होने जा रहे हैं। सेहत की बात कर लेते हैं, स्वास्थ्य की बात कर लेते हैं तो स्वास्थ्य आज आपका अच्छा रहने वाला है, पर हो सकता है नींद की समस्या आपको परेशान करेगी। क्या करें, क्या करें? तो आज का दिव्य महाप्रयोग कर लीजिएगा, उससे लाभ मिल जाएगा। और सायंकाल रात्रि सूक्त का पाठ कर लीजिएगा तो नींद से संबंधित आ रही परेशानी दूर हो जाएगी। बात करते हैं कुंभ राशि की। कुंभ राशि के जातकों के लिए आज का दिन कार्य क्षेत्र में और निजी जीवन में आज आप पूर्ण रूप से सफल रहने वाले हैं। धन लाभ के संपूर्ण रूप से योग बने हैं और उलझे हुए मामलों में आपको एक काम करना है। जो भी पुराना कोई मामला फंसा हुआ है, उलझा हुआ है, एकांत में जाकर के बैठिए और फिर देखिए उस मामले का समाधान खुद आपके अंदर से आ जाएगा। आज आप किसी भी काम के लिए संकोच न करें, जो सोच रहे हैं कर डालिए। ऑफिस में काम आज ज्यादा रहने वाला है, लेकिन अधीनस्थ जो लोग हैं उनका आज आपको सहयोग प्राप्त होगा। व्यापारी वर्ग की अगर बात कर लेते हैं, आज का दिन बहुत अच्छा रहने वाला है। क्या करना क्या नहीं करना है, तो आज अपनी भावनाओं को जो भी मन में उत्पन्न हो रही हैं उन्हें दबाइए मत। जो भी भावनाएं मन में उत्पन्न हो रही हैं उन्हें दबाइए मत, उन भावनाओं को पूर्ण करिए। प्रेम संबंधों की बात कर लेते हैं तो प्रेमी के साथ संबंध बहुत मधुर बनने वाला है और अगर हो सके तो उसे मधुर और बनाने की कोशिश करिए। क्या होगा कि अगर आप प्रयत्न करेंगे तो भविष्य के लिए आपका प्रेम संबंध और ज्यादा प्रगाढ़ और मधुर हो जाएगा। विद्यार्थी वर्ग की बात कर लेते हैं तो आपको अपने स्वभाव में थोड़ा बदलाव करने की आवश्यकता है। इंटरव्यू इत्यादि या परीक्षा देने के लिए अगर कहीं जा रहे हैं, सफलता मिलने का योग है। स्वास्थ्य की बात कर लेते हैं तो आज चोट लगने का योग बन रहा है और माइग्रेन इत्यादि से जो लोग परेशान हैं, मैं उनकी बात करूं तो आज हो सकता है दर्द थोड़ा बढ़ जाए, इसके चलते परेशानी होगी। क्या करना चाहिए? सबसे पहले आज के दिव्य महाप्रयोग को कर लीजिए और दूसरा, भगवान सूर्य को अर्घ्य प्रदान करिए। जल में थोड़ा सा कुमकुम मिला करके और लाल पुष्प मिला करके भगवान सूर्य को अर्घ्य दीजिए। माइग्रेन के दर्द से अगर परेशानी होने वाली है तो उसमें आपको राहत मिल जाएगी। बस इतना कर लीजिए, रिजल्ट आपको प्राप्त हो जाएगा। बात करते हैं मीन राशि की, तो आज का दिन आपके लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है। पूरे दिन आज आप उत्साहित रहेंगे, आपकी काम करने की क्षमता बढ़ने वाली है। परिवार के सहयोग से आज आप किसी खास काम में सफल हो जाएंगे। पारिवारिक मामलों पर स्थायी फैसला लेना पड़ सकता है। हो सकता है परिवार में कोई मतभेद या कोई भी परेशानी पूर्व से चली आ रही हो, आज का दिन उसी के लिए है। फैसला लीजिए और मैटर को शांत कर दीजिए। पुराने दोस्त से आज आपकी मुलाकात होने वाली है। जो बड़े प्लान आज आपके मन में है या पूर्व से आपने बचा रखा है या है कोई प्लान आपके दिमाग में, आज उसका निपटारा करिए। कार्यस्थल पर बड़ी जिम्मेवारी आज आपको प्राप्त होने वाली है। व्यापारी वर्ग की बात करें तो दिन आज आपका बहुत ही श्रेष्ठ है। किसी भी तरह के निवेश के लिए बहुत अच्छा समय रहेगा। क्या नहीं करना, कोई भी बड़ा वादा या कोई भी वादा बिना सोचे समझे न करिए, बाद में पछतावा होगा। जीवन साथी के साथ आज संबंध मधुर रहने वाला है और प्रेम संबंधों के लिए भी आज का दिन बहुत श्रेष्ठ रहने वाला है। विद्यार्थी वर्ग की बात करें तो विद्यार्थियों को सफलता मिलेगी, पढ़ाई में मन लगेगा और मेहनत होगी, लेकिन मेहनत किया है तो उसका लाभ भी, लाभ भी प्राप्त होगा, उसका फायदा भी आपको प्राप्त होने वाला है। सेहत की बात कर लेते हैं तो आज आपकी सेहत संपूर्ण रूप से ठीक रहेगी, परंतु परिवार के किसी सदस्य की आज सेहत थोड़ी खराब हो सकती है और इसको लेकर के चिंतित आप रहेंगे। क्या करें, आज का सबसे पहले दिव्य महाप्रयोग कर लीजिए। इस दिव्य महाप्रयोग के करने से आपके चेहरे की कांति, आपके चेहरे में सम्मोहन की शक्ति जागृत हो जाएगी। और साथ ही साथ एक काम आपको और करना है, द्वादशाक्षर मंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय, इस मंत्र का एक माला जप कर लेना है। अगर एक माले भर का समय नहीं है तो कम से कम ग्यारह बार ही करके तब घर से बाहर जाइएगा। बस इतना कर लीजिए और कुछ नहीं करना। तो प्रिय दर्शकों, यह था मेष से लेकर मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों का राशिफल। आज के लिए बस इतना ही। कल पुनः मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए। नमस्कार।